आज फिर से मैं आपके साथ हूँ English के कुछ और interesting sentences को लेकर जिन्हें आम बोलचाल में काफी इस्तेमाल किया जाता है First sentence है, कुछ तो है इन आखों में बड़ी शैराना line है ये तो इसकी English बनेगी, there is something in these eyes There is something in these eyes Next is, मैं बस घर पहुच रहा हूँ या फिर आप ऐसे भी बोल सकते हो कि मैं बस घर पहुचने वाला हूँ तो दोनों तरीके से आप इसको बोल सकते हो I am just about to arrive home I am just about to arrive home, arrive मतलब पहुचना Next is, कई बार आपको जुकाम हो जाता है तो आपके मूझ से निकलता है कि अरे मेरी तो जुकाम से हालत खराब है तो किस तरीके से बोलेंगे आप इसे I am down with a cold I am down with a cold जुकाम से तो मेरी हालत खराब है Next is, मेरा दिल नहीं लगता यहाँ कई बार आपको जगे पसंद नहीं आती तो आप बोलते हो कि अरे मेरा यहाँ पर दिल नहीं लग रहा तो कैसे बोलेंगे आप I am not at peace here I am not at peace here Next is, सब कुछ सही जा रहा है कई बार आप चीज़ों के लेके बहुत ज़्यादा positive होते हैं और आपके मूझ से निकलता है कि सब कुछ सही जा रहा है मजाग कर रहे होगे इसे बोलेंगे You must be joking मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि जब सेंटेंस में must be लग जाता है तो उसकी हिंदी निकलती है कोई काम हो रहा होगा ऐसी संभावना जताई जाती है तो तुम जरूर मजाग कर रहे होगे You must be joking Next sentence देखते हैं Next is मैं अपनी मर्जी का मालिक हूँ मतलब I have my own ways अपना ways मतलब तरीका मतलब मेरे अपने ही तरीके हैं अपनी लाइफ में मैं अपनी ही मर्जी का मालिक हूँ इस तरीके से बोलेंगे Next is अपने आप पर भरुसा रखो Have faith in yourself Faith मतलब भरुसा Have faith in yourself Next is तिर्ची नजरों से मुझे मत देखो Don't give me side looks तिर्ची नजरों से मुझे मत देखो Don't give me side looks Side मतलब यहाँ पर तिर्चा मतलब Side में, बगल में, तिर्चा तो तिर्ची नजरों से मुझे मत देखो Don't give me side looks अच्छा sentence है last sentence is मैं सिर्फ तुम्हारा हूँ या फिर हम बोलते हैं मैं सिर्फ तुम्हारी हूँ तो कैसे बोलेंगे I'm only yours I'm only yours अई हो friends आपको वीडियो पसंद आए होगा प्लीज लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए और इन sentence को revise करना मत भूलेगा आप